आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। अगर आप किसी एक स्टॉक में निवेश करेंगे तो ज्यादा निवेश मत कीजिए उसमें। अगर ट्रेडिंग करते हैं तो 20% से ज्यादा कैपिटल मत लगाइए और स्टॉक मार्केट में कम से कम तीन साल का होराइजन लाकर इसे लगाइए। आइए चलकर बात करते हैं। हम बात कर रहे हैं यहां पर Future Retail के बारे में। Reliance Deal की अपडेट लेके आए हैं आपके लिए। क्या करना चाहिए अब, क्या ये liquidation के लिए जाएगा Future Retail? यहां पर सुप्रीम कोर्ट में जो याचिका दायर की गई है उसके अकॉर्डिंगली फ्यूचर ग्रुप ने कहा है कि यहां पर liquidation हो सकता है। बहुत बड़ा फैसला है, इस पे होगा क्या स्टॉक मार्केट में इंपैक्ट, पूरा विश्लेषण करेंगे। देखिए, एनसीएलटी का liquidation प्रोसेस बहुत सिंपल है। सबसे पहले यहां पर जिनको पैसे लिए गए हैं लोन पर उनको दिया जाएगा। तो liquidation अगर के लिए जाता है तो यहां पर बैंकर्स के पास में जो बारह हजार करोड़ का लोन है उसको सबसे पहले भरपाई की जाएगी इनके एसेट को बेचकर। अब ये अगर ऐसा हुआ तो स्टॉक मार्केट में जो शेयर है उसकी वैल्यू काफी सिग्निफिकेंटली नीचे गिरेगी। जॉब लॉसेस होंगे वो अलग है, साथ ही साथ में मार्केट से एक कंपटीशन खत्म हो जाएगा। तो ये कोई अच्छी बात नहीं है नरेंद्र मोदी सरकार के लिए। Banks will have the upper hand for sure, but उनको भी हेयर कट लेना पड़ेगा। एज पर द याचिका जो उन्होंने फाइल की है उसके अकॉर्डिंगली यहां पर अट्ठाईस हजार करोड़ बैंक के लोन है रफली, जिसमें उनके डिबेंचर भी इंक्लूडेड हैं। और साथ ही साथ में इन्होंने बताया है पैंतीस हजार के आसपास एम्प्लॉय हैं डायरेक्ट, और साथ में एक लाख से ज्यादा इनडायरेक्ट एम्प्लॉय हैं। तो ये यहां पर अभी बहुत बड़ा स्टेक चल रहा है, जिसके चलते हुए वो कह रहे हैं हाई कोर्ट के ऑर्डर को स्टे लेके आइए। अगर स्टे नहीं आता है तो यहां पर इसमें चैलेंज होगा कंपनी के रेफरेंस में। Company will go into liquidation as per Future Retail move for Supreme Court to stay high court order. अगर ऑर्डर पे स्टे नहीं आया तो यहां पर अगर डील नहीं होती है तो अनइमेजिनेबल डैमेज होगा to the group, including job losses of thirty five thousand people. ये डील हमारे हिसाब से जो टाइमलाइन था, अगस्त का हमने टाइमलाइन की बात की थी कि एक साल के अंदर ये जो अपडेटेड था, इस इकतीस अगस्त तक इसका कंप्लीशन होना चाहिए था, बट क्षमा चाहेंगे ये नहीं मीट हुआ हमारा एक्सपेक्टेशन। रिलायंस की डेट सितंबर तीस तक की है और अब यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट पासा है वो है सीसीआई के पास। क्या सीसीआई फ्यूचर कूपन और अमेजन की डील कैंसिल करके इस डील को क्लियरेंस देगा? Please consult financial adviser. यहां पर रिलायंस का जो बड़ा प्रॉब्लम है डील के साथ में, वो अमेजन चाहता है कि उसकी मोनोपोली चलती रहे। अगर डील नहीं होती है तो अमेजन की मोनोपोली चलती रहेगी, और अगर डील होती है तो रिलायंस यहां पर उसको जियो मार्ट के थ्रू टक्कर देने के लिए तैयार है। बट अभी जो प्रॉब्लम एट हैंड है वो है फ्यूचर ग्रुप का liquidation को बचाना। यहां पर हाई कोर्ट का ऑर्डर को स्टे मिलना ही चाहिए। चैनल का फाइव ध्यान रखिए और छह हफ्ते में दो दो लाख रुपए का प्रॉफिट। आप चाहें तो हमारे साथ जुड़ सकते हैं। चार वीडियो प्रस्तुत है। जय हिंद, जय भारत। Bye guys.